ओम शांति ओम शांति ओम शांति। 20 फरवरी 2022 प्रातः मुरली, ओम शांति। अव्यक्त बाप दादा, रिवाइस है चौदह एक नब्बे मधुबन। पुरुषार्थ की तीव्र गति में कमी के दो मुख्य कारण। आज ब्राह्मणों के अनादि रचता बाप दादा, विशेष अपनी डायरेक्ट समीप रचना, श्रेष्ठ रचना ब्राह्मण बच्चों को देख रहे हैं। बाप दादा की अति प्यारी रचना ब्राह्मण आत्माएँ हो जो समीप और समान बनने के लक्ष्य को सदा स्मृति में रख आगे बढ़ रहे हो। तो आज ऐसी आदि रचना की विशेष रूप से देख रहे थे और आदि रचना का मतलब जो सतयुगी आत्माएँ हैं, जिनका पाठ सबसे पहले शुरू हो जाता है सुख की दुनिया में, है ना, जीवन मुक्ति में। तो इस तरह आदि रचना को विशेष रूप से देख रहे थे। सर्व तीव्र पुरुषार्थी और पुरुषार्थी दोनों की गतिविधि को देख रहे हैं। बाप दादा द्वारा मिली हुई श्रेष्ठ सहज विधि द्वारा कब तीव्र गति व कम तीव्र, कभी कम गति, दोनों ही प्रकार के ब्राह्मण बच्चों को देखा। पढ़ाई, पालना और प्राप्ति, पढ़ाई, पालना और प्राप्ति सबको एक जैसी एक द्वारा मिल रही है, किसी को कम किसी को ज़्यादा नहीं। लेकिन लौकिक जीवन में तो एक्स्ट्रा पैसा रख करके, प्राइवेट टीचर रख करके ट्यूशन आदि लगा लेते हैं, लेकिन यहाँ तो बाप ऐसा कुछ भी नहीं करते कि किसी को एक्स्ट्रा पढ़ाई दे रहे हैं, है ना, एक्स्ट्रा चार्ज रख करके टीच कर रहे नहीं, सभी को इकट्ठे एक बराबर एक जैसी दे रहे हैं। सबको एक जैसी एक द्वारा मिल रही है, फिर गति में अंतर क्यों? तीव्र पुरुषार्थी अर्थात फर्स्ट डिवीजन वाले और पुरुषार्थी अर्थात सेकंड डिवीजन में पास होने वाले। आज विशेष सभी का पार्ट चेक किया। कारण बहुत हैं, लेकिन विशेष जो हैं दो कारण हैं। चाहना सबकी फर्स्ट डिवीजन की है, सेकंड डिवीजन में आना कोई नहीं चाहता, लेकिन लक्ष्य और लक्षण दोनों में अंतर पड़ जाता है। विशेष दो कारण क्या देखे? एक संकल्प शक्ति जो सबसे श्रेष्ठ शक्ति है, संकल्प भी सूक्ष्म रूप से कर्म करते हैं। जो आप अंतर मन में कहते हैं ना, हम तो शांत हैं, किसी को नहीं कहते, लेकिन आपके मुख से शांत होना और अंतर मन से शांत होना, आपके अंतर मन में श्रेष्ठ संकल्प चल रहे हैं या व्यर्थ संकल्प चल रहे हैं, समर्थी में हैं या विस्मर्थ, समर्थी में नहीं है, है ना। व्यर्थ के संकल्प को बोलते हैं कि आपके जो सूक्ष्म संकल्प शक्ति है ना, वह कैसी है, श्रेष्ठ है या कैसी। तो एक बाबा ने कहा संकल्प शक्ति जो सबसे श्रेष्ठ शक्ति है, है ना, उसको यथार्थ रीति स्वयं प्रति व सेवा प्रति समय प्रमाण कार्य में लगाने की यथार्थ रीति नहीं है। दूसरा कारण, वाणी की शक्ति को यथार्थ रीति समर्थ रीति से कार्य में लगाने की कमी। इन दोनों में कमी का कारण है यूज के बजाय लूज। शब्दों में अंतर थोड़ा है लेकिन परिणाम में बहुत अंतर पड़ जाता है। बाप दादा ने सिर्फ दो आ, सिर्फ क्या किया, तीन चार दिन की रिजल्ट देखी, टोटल रिजल्ट नहीं देखी। हर एक की बाबा ने क्या किया है, सिर्फ तीन चार की, तीन चार दिन की रिजल्ट देखी, टोटल रिजल्ट नहीं देखी। हर एक की तीन चार दिन की रिजल्ट में क्या देखा, पचास परसेंट अर्थात आधा आधा। संकल्प और बोल में दोनों शक्तियों के जमा का खाता, पचास परसेंट आत्माओं का, चालीस परसेंट और व्यर्थ व साधारण का खाता। तो इस तरह पचास परसेंट आत्माओं का, चालीस परसेंट और व्यर्थ व साधारण का खाता सिक्सटी परसेंट, साठ परसेंट देखा। तो सोचो जमा कितना हुआ, ज्यादा वजन किसका हुआ। इसमें भी वाचा के कारण मनसा पर प्रभाव पड़ता है। मनसा वाचा को भी अपनी तरफ खींचती है। जो आपके मन में चल रहा है वह क्या करता है, वाचा को भी अपनी तरफ खींचती है। कई बार हम कहते किसी से अंदर ही अंदर पंद्रह दिन से हम बदले की भावना या उसके प्रति सामने वाली आत्मा के प्रति व्यर्थ संकल्प चला रहे हैं और हम उससे फेस टू फेस मीट करते हैं तो हम उससे कुछ नहीं कहते, लेकिन हमें वो बुरा भला कहना शुरू हो जाता है और हम सोचते क्या हैं और डांटते भी हैं और उस पर बिगड़ भी जाते हैं, आवेश में आ जाते हैं, हाँ अभी तो मैंने कुछ नहीं कहा और तुमने इतना सारा सुना दिया बिना कुछ कहे। आप भूल जाते हैं कि आपकी जो मन में संकल्प चल रहे हैं, जो मनसा था आपका मन उसके प्रति, उस सामने वाली आत्मा के प्रति, व्यर्थ चला रहे थे, वो जो नहीं सोचना उसके प्रति वह सोच रहे थे, तो वो बाचा को भी अपनी तरफ खींचती है। समझ में आया? तो आज बाप दादा वाणी बोल, वाणी अर्थात बोल की तरफ विशेष अटेंशन दिला रहे हैं, क्योंकि बोल का संबंध अपने साथ भी है और सर्व के साथ भी है। शब्दों का कहते हैं ना, शब्द का अर्थ है, शब्द दिखाई नहीं देते लेकिन शब्द सबको छू सकते हैं, है ना। अदृश्य शक्ति है लेकिन छू सबको सकते हैं। हुँ? तो मधुर वाणी और कड़वी वाणी, हुँ? आपके गुण और आपके अवगुण, वही तो याद रखते हैं ना। अवगुण थोड़े याद रखते हैं, गुणों को याद रखते हैं, सूरत को नहीं सीरत को याद रखते हैं, आपके कर्म को याद रखते हैं, आपके इस चमड़ा रूपी शरीर को याद नहीं रखते, है ना। तो आपका संबंध आपके चरित्र से पता चल जाता है। तो क्योंकि बोल का संबंध अपने साथ भी है और सर्व के साथ भी है। और क्या देखा, और देखा क्या, मनसा द्वारा याद में रहना है, उसके लिए फिर भी बीच-बीच में प्रोग्राम रखते हैं, लेकिन बोल के लिए अलबेलापन ज़्यादा है। इसलिए बाप दादा इस पर विशेष अंडरलाइन करा रहे हैं। दो वर्ष पहले बाप दादा ने विशेष पुरुषार्थ में सेवा में आगे बढ़ने वाले महारथी आत्माओं को और सभी को तीन बातें बोल के लिए कही थी। कम बोलो, धीरे बोलो और मधुर बोलो। यहाँ तो उल्टा ही है, ज़्यादा बोलो, जोर से बोलो, कड़वा बोलो, है ना, यही तो चल रहा है। तो बाबा ने क्या कहा, कम बोलो, धीरे बोलो और मीठा बोलो, मधुर बोलो, ज़रूरत नहीं है तो शांत रहो। व्यर्थ बोलने की निशानी है वह ज़्यादा बोलेगा। मजबूरी से समय प्रमाण, संगठन प्रमाण अपने को कंट्रोल करेगा, लेकिन अंदर ऐसा महसूस करेगा जैसे कोई ने शांति में चुप रहने लिए बांधा है। व्यर्थ बोल बड़े ते बड़ा नुकसान क्या करता है? एक तो शारीरिक एनर्जी समाप्त होती क्योंकि खर्च होता है, और दूसरा समय व्यर्थ जाता है। जो हम संकल्प करते हैं और फिर जो हम मुख से बोलते हैं, तो आपको पता है जो हम संकल्प करते हैं और जो हम मुख से बोलते हैं ना, तो वो हमारे आसपास के सारे एनवायरनमेंट को वैसा ही बनाती है जैसी आप सोच रखते हैं, जैसा आप बोलते हैं। हुँ? तो वैसा ही आसपास का माहौल भी हो जाता है। तो इस तरह से एक तो शरीर की एनर्जी समाप्त होती क्योंकि खर्च होता है, और दूसरा समय व्यर्थ जाता है। व्यर्थ बोलने वाले की आदत क्या होगी? छोटी सी बात को बहुत लंबा चौड़ा करेगा और बात करने का तरीका कथा मुआफिक होगा, मेन पॉइंट नहीं है ना।
पॉइंट्स बनाते हैं, जबकि बाबा कहते हैं अब पॉइंट्स नहीं, अब पॉइंट बनने का काम है। पॉइंट बनकर पॉइंट को याद करना है, बिंदु बन बिंदु सिंधु समान परमात्मा को याद करना है। तो जैसे रामायण महाभारत की कथा इंटरेस्ट से सुनाते हैं ना, खुद भी रुचि से बोलेगा, दूसरे की भी रुचि पैदा कर लेगा। लेकिन रिजल्ट क्या होती? रामायण महाभारत की रिजल्ट क्या है? राम वनवास गया, कौरवों और पांडवों की युद्ध हुई, कहानी जैसा दिखाते हैं कि उन्होंने ऐसा किया, उनने ऐसा किया, उन्होंने इतना कष्ट सहन किया, उन्होंने भगवान होने के बावजूद उन्होंने लोगों का ज़्यादा ख्याल रखा, कितना उन्होंने त्याग किया है ना, इस तरह से बहुत कनरस के लिए हम्म, सब कुछ सुनाते हैं, सुनते हैं और अपन अपन भी उस तरफ खिंच जाते हैं। तो बाबा कहते हैं उसकी रिजल्ट क्या हुई हम्म, कि राम वनवास गया, कौरवों और पांडवों की युद्ध हुई, कहानी जैसा दिखाते हैं, सार कुछ भी नहीं, लेकिन साज बहुत रमणीक होता है, इसको कहते हैं कथा। व्यर्थ बोलने वाले माया के प्रभाव के कारण वह कमजोर आत्मा है, उन्हों को सुनने और सुनाने के साथ ही बहुत जल्दी बनते हैं। ऐसी आत्मा एकांत प्रिय हो नहीं सकती, इसलिए वह साथी बनाने में बहुत होशियार होगा। बाहर से कभी-कभी ऐसे दिखाई देता है कि इन्हों का संगठन पावरफुल और ज़्यादा लगता है, लेकिन एक बात सदा के लिए याद रखो कि माया के जाने का अंतिम चरण है, इसलिए विदाई लेते लेते भी अपना तीर लगाती रहती है। इसलिए कभी-कभी कहाँ-कहाँ माया का प्रभाव अपना काम कर लेता है, वह आराम से जाने वाली नहीं है। अब उसी के देश में रहेंगे तो वो तो हर जगह मिलेगी ना, है ना। तो लास्ट घड़ी तक डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट, कड़वा रूप नहीं तो बहुत मीठा रूप और नया नया रूप धारण कर ब्राह्मणों की ट्रायल करती रहती है, है ना। बड़ी बाबा ने फनी भी और बहुत ही समझने की बात कही है। तो वो तो ट्रायल करती रहेगी ब्राह्मणों के ऊपर। फिर भोले भाले ब्राह्मण क्या कहते, यह तो बाप दादा ने सुनाया ही नहीं था कि इस रूप में भी माया आती है। अलबेलेपन के कारण अपने को चेक भी नहीं करते और सोचते कि बाप दादा तो कहते हैं कि माया आएगी। आधा अक्षर याद रखते हैं कि माया आएगी, लेकिन माया जीत बनना है यह भूल जाते हैं। हम्म? स्वराज्य अधिकारी बनना है यह भूल जाते हैं। और बात व्यर्थ बा साधारण बोल के भिन्न भिन्न रूप देखे, एक सीमा से बाहर अर्थात लिमिट से परे हंसी मजाक, दूसरा टॉन्टिंग वे, तीसरा इधर उधर के समाचार इकट्ठा कर सुनना और सुनाना।
चौथा, कुछ सेवा समाचार और सेवा समाचार के साथ सेवाधारियों की कमजोरी का चिंतन। क्या करते हैं? उसने ऐसा किया, ऐसा नहीं, बाबा ने तो ऐसा मना किया था, बाबा तो ये मना करते हैं, बाबा ने तो मुरली में ऐसे ही नहीं लिखा है। तो क्या करते हैं, जो सेवा में भी संगठन नहीं है ना, सेवाधारियों की कमजोरियों का चिंतन करना। चिंतन किसका करना चाहिए? जो परमात्मा आपसे कहते हैं, लेकिन उसका अपोजिट होता। तो यह है मिक्स चटनी। और पांचवा पांचवा है अयुक्ति युक्त बोल, जो ब्राह्मणों की डिक्शनरी में है ही नहीं। यह पांच रूपरेखाएं देखी, इन पांचों को ही बाप दादा व्यर्थ बोल में गिनती करते हैं। ऐसा नहीं समझो, हंसी मजाक अच्छी चीज है, हंसी मजाक अच्छा है। अच्छा वह है जिसमें रूहानियत और जिससे हंसी मजाक करते हो उस आत्मा को फायदा हुआ। टाइम पास हुआ या टाइम वेस्ट गया। रमणीकता का गुण अच्छा माना जाता है, लेकिन व्यक्ति, समय, संगठन, स्थान, वायुमंडल के प्रमाण रमणीकता अच्छी लगती है। अगर इन सब बातों में से एक बात भी ठीक नहीं तो रमणीकता भी व्यर्थ की लाइन में गिनी जाएगी। और सर्टिफिकेट क्या मिलेगा कि हाँ से आते बहुत अच्छा है लेकिन बोलते बहुत हैं, है ना। इस तरह बाबा समझा रहे हैं। तो मिक्स चटनी हो गई ना। तो समय की सीमा रखो, इसको कहा जाता है मर्यादा पुरुषोत्तम कहते हैं। मेरा स्वभाव ही ऐसा है, यह कौन सा स्वभाव है? बाप दादा वाला स्वभाव है तो इसको भी मर्यादा पुरुषोत्तम नहीं कहेंगे, साधारण पुरुष कहेंगे। बोल सदैव ऐसे हों जो सुनने वाले चातरक हों कि यह कुछ बोले और हम सुने। इसको कहा जाता है अनमोल महावाक्य। महावाक्य ज़्यादा नहीं होते, है ना। महावाक्य जो महान बोल होते हैं उन्हें ही तो महान आत्माएं कहते हैं ना, है ना। गुरुवाणी किसे कहते हैं? हम्म, कम लेकिन बहुत ही महान वाक्य, तो ज़्यादा नहीं, महावाक्य ज़्यादा नहीं होते, जब चाहे तब बोलता रहे। इसको महावाक्य नहीं कहेंगे तो सतगुरु के बच्चे मास्टर सतगुरु के महावाक्य होते हैं, वाक्य नहीं।
व्यर्थ बोलने वाला अपनी बुद्धि में व्यर्थ बातें, व्यर्थ समाचार, चारों ओर का कूड़ा खिचड़ा ज़रूर इकट्ठा करेगा, क्योंकि उनको कथा का रमणीक रूप देना पड़ेगा। <clears throat> जैसे शास्त्रवादियों की बुद्धि है ना, इसलिए जिस समय और जिस स्थान पर जो बोल आवश्यक है, युक्ति युक्त है, स्वयं के और दूसरी आत्माओं के लाभ लायक है, वही बोल बोलो। बोल के ऊपर अटेंशन कम है, इसलिए इस पर डबल अंडरलाइन। विशेष इस वर्ष बोल के ऊपर अटेंशन रखो, चेक करो बोल द्वारा एनर्जी और समय कितना जमा किया और कितना व्यर्थ गया। जब इसको चेक करेंगे तो स्वतः ही अंतर्मुखता के रस को अनुभव कर सकेंगे। अंतर्मुखता का रस और बोलचाल का रस, इसमें रात दिन का अंतर है। अंतर्मुखी सदा भ्रकुटी की कुटिया में तपस्वी मूर्त का अनुभव करता है, समझा? समझना अर्थात बनना। जब कोई बात समझ में आ जाती है तो वह करेगा ज़रूर, समझेगा ज़रूर। टीचर्स तो हैं ही समझदार, तब तो भाग्य मिला है ना। निमित्त बनने का भाग्य, इसका महत्व भी कभी-कभी साधारण लगता है, लेकिन यह भाग्य समय पर अति श्रेष्ठ अनुभव करेंगे। कितने बाबा कहते किसने निमित्त बनाया, किसने मुझ आत्मा को इस योग्य चुना। <clears throat> यह स्मृति ही स्वतः श्रेष्ठ बना देती है। आप यदि ज्ञान दे रहे हैं तो आपने खुद का चुनाव खुद से तो नहीं किया, हम्म, ज्ञानदाता ने चुनाव किया, तब आपको निमित्त बनाया है ना, तब तो साधन जुटाए। <coughs> तो यही बात बाबा कहते कि यह बात स्मृति में रखो तो श्रेष्ठ बना देती है। बनाने वाला कौन? अगर इस स्मृति में रहो तो बहुत सहज निरंतर योगी बन जाएँगे। सदा दिल में बनाने वाले बाप के गुणों के गीत गाते रहो तो निरंतर योगी हो जाएँगे। यह कम बात नहीं, सारे विश्व की कोटों की कोट करोड़ों आत्माओं में से गिनती निमित्त टीचर बनी हो। शुक्रिया बाबा। तो ब्राह्मण परिवार में भी टीचर्स कितने हैं? तो कोई में कोई हो गई, हो गई ना टीचर, अर्थात सदा भगवान और भाग्य के गीत गाती रहें। बाप दाता को टीचर्स पर नाज होता है, लेकिन राजयुक्त टीचर पर नाज होता है। अच्छा, <coughs> प्रवृत्ति वाले भी मजे में रहते हैं ना, मुंझने वाले हो या मजे में रहने वाले हो। ब्राह्मण जीवन में हर सेकंड तन मन धन जन का मजा ही मजा है। आराम से सोते हो, आराम से खाते हो, आराम से रहना, खाना, सोना और पढ़ना, और कुछ चाहिए क्या?
पढ़ना भी ठीक है या अमृत वेले सो जाते हो? ऐसे कई बच्चे करते हैं, कहेंगे <clears throat> सारी रात जाग रहे थे, सुबह को नींद आ गई। या एक सेवा करेंगे तो अमृत वेले को छोड़ देंगे। तो क्या जमा हुआ? जमा क्या हुआ? एक्स्ट्रा जमा तो हुआ नहीं। एक तरफ सेवा की, दूसरे तरफ अमृत वेला मिस कर दिया, तो एक तरफ मिस, एक तरफ इकट्ठा, तो बात बराबर हो गई, तो क्या हुआ? लेकिन नेमीनाथ मुआफिक ऐसे छुटका खाते नहीं बैठना। वह टीवी बहुत अच्छी होती है, जैसे वह योग के आसन करते हैं ना, अनेक प्रकार के पोज बदलते रहते हैं, तो यहाँ भी ऐसे हो जाते हैं। सोचते हैं सहज योग है ना, इसलिए आराम से बैठो। कईयों को तो ट्यून भी बाप दादा के पास सुनने में आती है। बाप दादा के पास वह भी कैसेट है। कैसेट तो है तो अब डबल अंडरलाइन करेंगे ना, फिर बाप दादा सुनाएंगे कि रिजल्ट में कितना अंतर पड़ा। अच्छा, चारों ओर के श्रेष्ठ लक्ष्य और श्रेष्ठ लक्षण धारण करने वाले तीव्र पुरुषार्थी आत्माओं को, सदा अपने बोल को समय और संयम में रखने वाले पुरुषोत्तम आत्माओं को, सदा महावीर बन माया के सर्व रूपों को जानने वाले नॉलेजफुल आत्माओं को, सदा हर सेकंड मौज में रहने वाले बेफिक्र बादशाहों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। अव्यक्त बाप दादा की पार्टियों से मुलाकात। पहला, साइलेंस की शक्ति को अच्छी तरह से जानते हो। साइलेंस की शक्ति सेकंड में अपने स्वीट होम शांति धाम में पहुंचा देती है। साइंस वाले तो और फास्ट गति वाले यंत्र निकालने का प्रयत्न कर रहे हैं, लेकिन आपका यंत्र कितनी तीव्र गति का है? सोचा और पहुंचा। ऐसा यंत्र साइंस में है जो इतना दूर बिना खर्च के पहुंच जाए, हम्म, बिना कोड़ी खर्च किए, बिना साधन के, बिना बस के, है ना, बिना यान के। असंभव है। जहां हम पहुंच जाते हैं परे ते परे, है ना। तो बाबा कहते हैं वो तो एक, एक यंत्र बनाने में कितना खर्च करते हैं, खर्चा करते हैं, कितना समय और कितने एनर्जी लगाते हैं। आपने क्या किया? बिना खर्च मिल गया। यह संकल्प की शक्ति सबसे फास्ट है। आपको शुभ संकल्प का यंत्र मिला है, दिव्य बुद्धि मिली है, शुद्ध मन और दिव्य बुद्धि से पहुंच जाते हो। जब चाहे तब लौट आओ। वहाँ का तो ना थ्री जी, ना फोर जी, ना फाइव जी, वहाँ का तो सदा बिना रुकावट के वाईफाई है, चलता रहता है ना। तो इस तरह से दिव्य बुद्धि से पहुँच जाते हो। जब चाहे जाओ और जब चाहे तब लौट आओ, जब चाहो तब चले जाओ। साइंस वालों को तो मौसम भी देखनी पड़ती है, आपको तो यह भी नहीं देखना पड़ता कि आज बादल हैं, नहीं जा सकेंगे। आजकल देखो बादल तो क्या, थोड़ी सी फागी फॉग भी होती है तो प्लेन नहीं उड़ सकता है और आपका विमान एवर रेडी है। या कभी फॉगी आती है, हाँ, कि फॉग आता है कभी, एवर रेडी है। <clears throat> सेकंड में जा सकते हैं, ऐसी तीव्र गति है। क्वेश्चन कर रहे हैं बाबा। तो माया कभी रुकावट तो नहीं डालती है। मास्टर सर्वशक्तिमान को कोई रोक नहीं सकता। जहाँ सर्वशक्तियां हैं वहां कौन रोकेगा? कोई भी शक्ति की कमी होती है तो समय पर धोखा मिल सकता है। मानो सहन शक्ति आप में है, लेकिन निर्णय करने की शक्ति कमजोर है। तो जब ऐसी कोई परिस्थिति आएगी जिसमें निर्णय करना हो, उस समय नुकसान हो जाएगा। ऐसे बाबा कहते होती एक ही घड़ी निर्णय करने की है, है ना, देर लगाएंगे तो वो समय निकल जाता है। हाँ हाँ या ना, लेकिन उसका परि-, परिणाम कितना बड़ा होता है। तो सब शक्तियां अपने पास चेक करो, ऐसे नहीं ठीक है चल रहे हैं, हुँ? योग तो लगा रहे हैं, लेकिन योग से जो प्राप्तियां हैं वह सब हैं। या थोड़े में खुश हो गए कि बाप तो अपना हो गया, बाप तो अपना है लेकिन प्रॉपर्टी वर्षा भी अपनी है ना, या सिर्फ बाप को पा लिया वो ठीक है। वर्षे के मालिक बनना है ना, बाप की प्रॉपर्टी है सर्वशक्तियां, इसलिए बाप की महिमा ही है सर्वशक्तिमान, ऑलमाइटी अथॉरिटी। सर्व शक्तियों का स्टॉक जमा है या इतना ही है, कमाया और खाया बस। बाप दादा ने सुनाया है कि आगे चलकर आप मास्टर सर्वशक्तिमान के पास सब भिखारी बनकर आएंगे। आने वाले समय में आपकी एक नज़र के प्यासे रहेंगे, शांति की भीख मांगेंगे। हम्म, तो इस तरह आगे चल करके आपकी एक नज़र उन्हें निहाल करेगी। तो ऐसे सर्वशक्तिमान के बच्चे मास्टर सर्वशक्तिमान के पास सब भिखारी बनकर आएंगे। पैसे या अनाज के भिखारी नहीं, लेकिन शक्तियों के भिखारी, आत्मिक बल के, शांति के, हिम्मत के, है ना। तो इस तरह से आएंगे।
तो जब स्टॉक जमा होगा तब तो देंगे ना, खुद के पास नहीं होगा तो कैसे देंगे? दान वही दे सकता है जिसके पास अपने से ज़्यादा है। अगर अपने जितना ही होगा तो दान क्या करेंगे? हाँ? तो इतना जमा करो संगम पर, और काम ही क्या है, है ना, जमा करने का ही काम मिला है। सारे कल्प में और कोई युग नहीं है जिसमें जमा कर सको, फिर तो खर्च करना पड़ेगा, जमा नहीं कर सकेंगे, है ना। इस संगम पर जो इकट्ठा होता है ना, ये सिर्फ 21 जन्मों के लिए नहीं, पूरे कल्प के लिए होता है, बाबा कहते हैं, है ना। और अभी किया नहीं तो फिर बाकी तो फिर बाबा कहते खर्च ही होगा बस, है ना। तो इस तरह से अभी नहीं तो कभी नहीं, इस तरह जमा नहीं कर सकेंगे, फिर खर्च ही करना पड़ेगा। तो जमा के समय अगर जमा नहीं किया तो अंत में क्या कहना पड़ेगा, अब नहीं तो कब नहीं, फिर टू लेट का बोर्ड लग जाएगा। अभी तो लेट का बोर्ड है, टू लेट का नहीं है। सभी माताओं ने इतना जमा किया है, शिव शक्तियाँ हो या घर की माताएं हो, शिव शक्ति कहने से शक्तियाँ याद आती हैं। किन माताओं को बाप ने शिव शक्तियाँ बना दिया है, अगर कोई शक्ल आकर देखे तो क्या कहेंगे, ऐसी शक्तियाँ होती हैं क्या? लेकिन बाप ने पहचान लिया कि वह आत्माएं शक्तिशाली हैं। बाप तो आत्माओं को देखता है, शरीर को तो देखता नहीं, वो अशरीरी है तो शरीर को थोड़ी देखेगा, ना बूढ़ा देखता, ना जवान देखता, ना बच्चा देखता, है ना। तो बाबा कहते हैं मैं तो मेरे बच्चे को देखूंगा, है ना। लौकिक पिता लौकिक बच्चे को देखेंगे शरीर को, लेकिन मैं तो परमात्मा आत्मा को देखेंगे, आत्मा रूपी बच्चे को। तो बाबा कहते हैं ना बूढ़े को, ना जवान को, ना बच्चे को। हम्म? आत्मा तो बूढ़ी व छोटी है ही नहीं, तो यह खुशी है ना कि हमको बाबा ने शिव शक्ति बना दिया। दुनिया में कितनी पढ़ी लिखी माताएं हैं, लेकिन बाप को गांव वाले ही पसंद हैं। क्यों पसंद हैं? सच्ची दिल पर साहेब राजी। हम्म? तो बाप को सच्ची दिल प्यारी लगती है। जो भोले होंगे उन्हें कपट, झूठ कपट करने नहीं आएगा। जो चालाक चतुर होते हैं उसमें यह सब बातें होती हैं। तो जिसकी दिल भोली है, अर्थात दुनिया की मायावी चतुराई से परे हैं, वह बाप को अति प्रिय है। बाप सच्ची दिल को देखता है, बाकी पढ़ाई को, शक्ल को, गांव को, पैसे को नहीं देखता है। सच्ची दिल चाहिए, इसलिए बाप का नाम दिल वाला है। दिल दे हथ कर दे, है ना, हाथ से काम करो और दिल बाप को दे दो। तो दिल वाला, दिल वाला बाप क्या चाहता है? दिल चाहता है ना। अच्छा, आज का वरदान है दृढ़ निश्चय द्वारा फर्स्ट डिवीजन के भाग्य को निश्चित करने वाले मास्टर नॉलेजफुल भव।
दृढ़ निश्चय भाग्य को निश्चित कर देता है, जैसे ब्रह्मा बाप फर्स्ट नंबर में निश्चित हो गए, है ना, निश्चित हो गए ना, ऐसे हमें फर्स्ट डिवीजन में आना है। और उन्होंने को निश्चय था तो निश्चिंत हो गए, बेपरवाह बादशाह, है ना। तो बे को या अल्फ को याद करो और बेपरवाह बादशाह बन जाओ। यह दृढ़ निश्चय हो। ड्रामा में हर एक बच्चे को यह गोल्डन चांस है। सिर्फ अभ्यास पर अटेंशन हो तो नंबर आगे ले सकते हैं। इसलिए मास्टर नॉलेजफुल बन, हर कर्म करते चलो, साथ के अनुभव को बढ़ाओ तो सब सहज हो जाएगा। जिसके साथ स्वयं सर्वशक्तिमान बाप है, उसके आगे माया पेपर टाइगर है। हम्म? स्लोगन है, स्वयं को हीरो पार्टधारी समझ बेहद नाटक में हीरो पार्ट बजाते रहो। स्वयं को पार्टधारी, हीरो पार्टधारी समझ बेहद नाटक में हीरो पार्ट बजाते रहो। साइड हीरो नहीं, hero, main hero, main actor, है ना। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।